नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे स्कूल मैनेजमेंट के 15 क्वेश्चनों से संबंधित। दोस्तों, अगर आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जब भी मैं नया कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, आपसे एक छोटी सी शिकायत रहती है कि आप वीडियो देखने के बाद उसे लाइक और शेयर नहीं करते हैं, तो आप वीडियो देखने के बाद लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बुनियादी शिक्षा का विचार दिया था? तो बुनियादी शिक्षा का सबसे पहले विचार महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए ऑप्शन, गांधी जी के द्वारा। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, कला व विज्ञान प्रबंधन रूपी सिक्के के दो पहलू हैं, किसका कथन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, रोबोट एंड हिल फ्रंट का कथन है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, किसने कहा था कि शिक्षा चरित्र का निर्माण करती है और बुद्धि को विकसित करती है? तो ये कथन स्वामी विवेकानंद का है। उन्होंने कहा था कि शिक्षा चरित्र का निर्माण करती है एवं बुद्धि को विकसित करती है। तो तीसरे का दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर होगा। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, कौन सा एक उद्देश्य शैक्षिक प्रबंधन के संगठन में नहीं होता है? तो इस चौथे का सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर यानी डी ऑप्शन, असार्वभौमिकता। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, P O S D C O R B के अनुसार आर किसका प्रतीक है? तो पांचवे का सही उत्तर होगा सी ऑप्शन, प्रतिवेदन। इसके बाद छठवां क्वेश्चन है, प्रबंधन का हृदय किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा दो नंबर, अभिप्रेरणा को प्रबंधन का हृदय भी कहा जाता है। इसके बाद सातवां क्वेश्चन है, कौन सा एक प्रबंधन का सामान्य कार्य नहीं है? तो सातवें का सही उत्तर होगा डी ऑप्शन, विवाद है वो प्रबंधन का सामान्य कार्य नहीं है। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है, सबसे महत्वपूर्ण संसाधन कौन सा होता है? तो सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है वो भौतिक संसाधन होता है। आठवें का ए ऑप्शन सही उत्तर होगा। इसके बाद नौवां क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रबंधन में P O C C C सूत्र के जनक कौन हैं? तो इस सूत्र के जनक हेनरी फेयोल हैं। इसके बाद दसवां क्वेश्चन है, सुनियोजित तरीके से कार्य की देखरेख करना वास्तव में क्या कहलाता है? तो सुनियोजित तरीके से कार्य की देखरेख करने को सुपरविजन कहा जाता है। तो दसवें का डी ऑप्शन सही उत्तर होगा।
ग्यारहवां क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रबंधन योग है। तो इसका सही उत्तर होगा दो नंबर, शिक्षा और प्रशासन शैक्षिक प्रबंधन का योग होता है। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन है, विद्यालय प्रबंधन में सर्वोच्च पदासीन होता है। तो विद्यालय प्रबंधन में सर्वोच्च पदासीन प्रधानाध्यापक होता है। तो बारहवें का सी ऑप्शन सही उत्तर होगा। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रबंधन में नियोजन के जनक किसे माना जाता है? तो शैक्षिक प्रबंधन में नियोजन के जो जनक हैं वो लूथर गुलिक को माना जाता है। तेरहवें का सी ऑप्शन सही उत्तर होगा। इसके बाद चौदहवां क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रबंधन का क्षेत्र नहीं होता है। तो शैक्षिक प्रबंधन का क्षेत्र रचना कार्य नहीं होता है। इसके बाद पंद्रहवां क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रशासन का एक पक्ष व्यक्तिगत हो सकता है तो दूसरा क्या है, संभव है? तो इसका सही उत्तर होगा वातावरणीय। दोस्तों, मैंने आज आपके लिए पंद्रह मैनेजमेंट से संबंधित क्वेश्चन बताए हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के वीडियो और प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय भारत।